लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें barkatbutique को और क्लिक करें बेल आइकन पर, ताकि सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें।
Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको princess cut suit की स्टिचिंग बताने जा रही हूँ। उसके लिए मैंने ये प्रिंसेस कट फ्लेयर्ड कुर्ती काटी है। लास्ट वीडियो में मैंने इसकी कटिंग बताई थी और आज मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताने जा रही हूँ। और ये स्टिचिंग के लिए मैंने डेढ़ इंच की और एक पट्टी काट ली है, जिसको हम यहाँ जोड़ते हुए लगाएंगे पाइपिंग बनाकर। तो ये मैंने और एक पट्टी काटी है, डेढ़ इंच की काटी है, आड़ी पट्टी। अब हम सबसे पहले स्टिचिंग के लिए अपने आगे और पीछे के भाग देखेंगे। मैंने आपको कटिंग वाली वीडियो में बताया था कि जैसे आर्म होल हम सूट में काटते हैं वैसे ही हम इसमें भी काटते हैं, आगे के अलग पीछे के अलग। तो सबसे पहले तो हम अपने आगे और पीछे के हिस्से अलग कर लेंगे। तो ये तीनों पीस जो हैं हमारे फ्रंट साइड के, इसको हम हटा लेंगे, इसको हटा कर रख देंगे पहले। और ये हमारे बैक साइड के हैं तीनों पीसेस। अब हम सबसे पहले इन्हें ही जोड़ेंगे, क्योंकि पाइपिंग मुझे आगे वाले हिस्से में लगानी है, इसलिए मैं आपको इसमें सिंपल सिलाई करके बताऊंगी। तो सीधे पे सीधा हम कपड़ा रख लेंगे। ये तो प्लेन है, इसमें उल्टा सीधा नहीं है, लेकिन अगर प्रिंटेड होता है तो उसमें हमें पता चलता है सी-, उल्टा सीधा। सीधे पे सीधा रख लेंगे हम और इस तरह से जोड़ना शुरू करेंगे। जो हमने कटिंग की है उसे ही जोड़ते हैं हम, लेकिन जहाँ गोलाई आती है वहाँ हम थोड़े हल्के हाथ से जोड़ते हैं, बहुत कपड़े को खींच कर नहीं जोड़ते। ये देखिए, आराम आराम से जोड़ते हैं यहाँ गोलाई में, इस तरह से जोड़ेंगे। मुझे आपको ये सिखानी थी, इसलिए मैं आपको प्लेन पर बना के सिखा रही हूँ। वैसे आप princess cut kurti हमेशा प्रिंटेड कपड़े पर बनाएं, बहुत खूबसूरत लगती है प्रिंटेड कपड़े पर। और इस तरह से हम नीचे तक जोड़ते चले जाएंगे इसको। ये देखिए, नीचे जाके ये छोटा बड़ा बैठता ही है, इसलिए मैंने आपको इसकी कटिंग में चार इंच प्लस करना बताया है। तीन से चार इंच इसीलिए हम प्लस करते हैं कि नीचे जाके जब छोटा बड़ा बैठे तो वो हमारा एडजस्ट हो जाए। तो ये हमने एक हिस्सा जोड़ लिया है, देखिए इस तरह से। सेम इसी तरह से ही हम दूसरा हिस्सा भी जोड़ लेते हैं। जैसे हमने ये हिस्सा जोड़ा है सेम वैसे ही हम दूसरा वाला हिस्सा भी जोड़ लेंगे। उधर की साइड रखेंगे और सीधे पे सीधा करके रखकर इसको भी हम ऐसे ही जोड़ लेंगे।
और ये देखिए दोनों हिस्से हमारे जुड़ चुके हैं। बैक साइड के दोनों हिस्से हमने जोड़ लिए हैं। नीचे एक्स्ट्रा है, इसको हम काट कर निकाल देंगे। ये देखिए एक बराबर आ गया है ये। जिस तरह से हमने बैक साइड के जोड़े हैं, हम चाहें तो ऐसे ही फ्रंट साइड के भी जोड़ सकते हैं, लेकिन हम फ्रंट में पाइपिंग लगाने वाले हैं तो उसको थोड़ा अलग तरह से जोड़ेंगे। तो ये हमारे फ्रंट पीसेस हैं जो हमने हटाकर रख दिए थे। अब जो हमें पाइपिंग लगानी है वो दोनों साइड के हिस्सों में लगती है पाइपिंग। जो इसका बीच वाला हिस्सा है टी के आकार में जो दिख रहा है, इसमें नहीं लगती है पाइपिंग। पाइपिंग लगती है दोनों साइड वाले हिस्सों में, लेफ्ट और राइट। चलिए इसमें अब हम पाइपिंग लगाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए एक पीस लिया है हमने और वही गोलाई वाला हिस्सा जो हम जोड़ते हैं उसी में हम इस तरह से और एक पट्टी सीधे पे सीधी रखकर सिलाई लगाएंगे और मशीन के एक पैर की हम सिलाई लगाते चले जाएंगे। और बहुत ही हल्के हाथ से, बिल्कुल हल्के हाथ से हम इस और एक पट्टी को खींचते रहेंगे। ज़्यादा, बहुत ज़्यादा खींच के नहीं लगानी है ये पट्टी हमें। और इस तरह से ये देखिए हमने ये पट्टी लगा ली है और ये पट्टी एक हिस्से में जोड़ ली है हमने। अब हम सेम ऐसे ही दूसरे हिस्से में जोड़ेंगे। तो हमारा ये दूसरा पीस है। अब हम इसमें दूसरी साइड लगाते हैं। ये देखिए इस साइड लगाएंगे हम, जैसे हमने इस वाले हिस्से में लगाई है। अगर हम इसमें भी ऐसे ही लगा देते हैं तो ये दोनों एक ही साइड के पीस हो जाएंगे, क्योंकि ये प्लेन है, इसमें उल्टा सीधा हमें नहीं पता चल रहा है, इसलिए हमें थोड़ा ध्यान रखना होता है। इजी तरीका इसका यही है कि एक हिस्से में आप पाइपिंग वाली पट्टी जो है वो नीचे रखें और एक हिस्से में ऊपर। तो जो हमने पहले हिस्सा सिला है इसका, उसमें मैंने पाइपिंग वाली पट्टी ऊपर रखी हुई थी और इस वाले में मैंने पाइपिंग वाली पट्टी नीचे रखी हुई है। इस तरीके से हमारे दोनों साइड के हिस्से तैयार हो जाते हैं। ये देखिए दोनों साइड के जो हमारे लेफ़्ट और राइट दोनों साइड के जो हिस्से हैं, पीसीज हैं, उनको मैंने तैयार कर लिया है। अब हम इसकी पाइपिंग बनाएंगे। इस तरह से मोड़ेंगे इसको, हल्का सा मोड़कर फिर जो हमारी सिलाई है उसके ऊपर हम इस कपड़े को चढ़ा देंगे। हम चाहें तो पहले ही पाइपिंग को डबल करके भी लगा सकते हैं, जैसे आपको इजी लगे आप वैसा कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमें करना होता है। पहले कपड़े को हम डबल करते हैं और जो हमारा सिलाई में कपड़ा गया होता है उतने ही कपड़े पे हम पाइपिंग चढ़ा देते हैं। बहुत ही अच्छी पाइपिंग और गोल पाइपिंग बनती है ऐसे। इसी तरह से हम बनाते चले जाएंगे ये पाइपिंग। यहाँ हम लेस भी लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं हम। कितनी फिनिशिंग के साथ लग रही है देखिए पाइपिंग। इसी तरह से हम लगाते चले जाएंगे।
देखिए डबल करते हैं कपड़े को। डबल करने के बाद जो सिलाई वाला कपड़ा है इसके ऊपर, फिर इसके ऊपर हम पाइपिंग वाला कपड़ा चढ़ा देते हैं और ऐसे ही हम पूरे में लगा लेंगे। ये देखिए एक हिस्से में हमने पाइपिंग लगा ली है, पीछे की तरफ से ऐसी दिखती है ये। जैसी इसमें लगाई है सेम वैसी ही हमने दूसरे हिस्से में भी पाइपिंग लगा ली है। दोनों हिस्से हमारे तैयार हैं पाइपिंग लगकर। अब हम ये जो बीच वाला हिस्सा था इस पर हम इसको सिल देंगे। तो इस तरह से हम सीधी तरफ आधा इंच चढ़ाकर रखते हैं और बिल्कुल किनारे पर जहाँ पाइपिंग की पहले सिलाई लगाई है उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगा देते हैं। चलिए अब हम इसको जोड़ना सिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से रखते हैं हम, आधा इंच लगभग हम चढ़ा कर रखते हैं कपड़े के ऊपर, क्योंकि जैसा हमने पीछे का पीस जोड़ा है वैसा तो हम इसको जोड़ नहीं सकते, इसलिए हम आधा इंच चढ़ा कर रखते हैं। और इस तरह से जो पाइपिंग की सिलाई लगी हुई है उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाते चले जाते हैं। छोटी ही सिलाई लगाते हैं हम, बड़ी सिलाई नहीं लगाते हैं, ये पक्की सिलाई लगा रहे हैं। इस तरह से हम इसको जोड़ लेते हैं। ये देखिए अगर हम लेस लगाते हैं तो इसी सिलाई में हम लेस दबाते चले जाते हैं। देखिए कितनी अच्छी तरह से जुड़ रही है ये, और उल्टी साइड से ये ऐसी नज़र आती है। ऐसे ही हम पूरे में सिलाई लगा लेंगे। और इसमें भी हमारा जो नीचे का हिस्सा है वो छोटा बड़ा बैठता है, जाहिर सी बात है, पीछे वाले में भी बैठा है, इसमें भी बैठेगा छोटा बड़ा। और ये देखिए एक तरफ से हमने ये जोड़ लिया है, पीछे ऐसा दिखता है ये जुड़ने के बाद। और दूसरी साइड भी हम सेम ऐसे ही जोड़ लेंगे, जैसे हमने आधा इंच इस पे चढ़ा कर रखा है ऐसे ही आधा इंच हम दूसरे हिस्से पर भी चढ़ा कर रखेंगे और उसको हम जोड़ लेंगे। ये देखिए दोनों हिस्से हमने इसके जोड़ लिए हैं, अच्छी तरह से ये दोनों हिस्से जुड़ चुके हैं। अब जो नीचे एक्स्ट्रा है इसको हम काट कर निकाल देंगे, जैसे पीछे वाले भाग में निकाला था। अब हम जैसा भी कोई भी गला चाहें हम इस पर बना सकते हैं और इसको तैयार कर सकते हैं। तो मैं इस पर ये गला बनाने वाली हूँ। नॉर्मल किसी भी गले की तरह हम इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने आगे और पीछे दोनों गले बना लिए हैं। बहुत ही खूबसूरत गला बनाया है मैंने इसमें, बिल्कुल सिंपल और ब्यूटीफुल। अब हम इसमें फ़िटिंग करेंगे। तो फिटिंग वैसे ही करेंगे हम जैसे नॉर्मल सूट में करते हैं, बस ये फ्रॉक की तरह है तो इसमें हम नीचे तक फिटिंग करते चले जाएंगे। तो ये देखिए ये जो मैंने फिटिंग का निशान पहले लगाया हुआ था, इसी निशान पर हम सिलाई लगाते चले जाएंगे। जिस तरह ये निशान लगा हुआ है सेम इसी पर ही सिलाई लगा लेनी है। और जैसा ये निशान है वैसा ही हमें दूसरी तरफ चाहें तो निशान लगा लें, या आप ऐसे ही सिलाई लगा सकते हैं। तो सेम इसी साइज़ में हम दूसरी तरफ सिलाई लगा लेंगे।
ये देखिए, फिटिंग करके मैंने ये तैयार कर ली है कुर्ती, दोनों साइड फिटिंग कर ली है। अब हम इस फ्लेयर्ड कुर्ती के नीचे का हिस्सा मोड़ेंगे। तो नीचे का हिस्सा हम पतला ही मोड़ेंगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा। और इसमें किसी भी नॉर्मल सूट की तरह बाजू लगाकर इसको हम तैयार कर देंगे। तो ये देखिए, princess cut kurti बनकर हमारी तैयार हो चुकी है और बहुत ही खूबसूरत कुर्ती लग रही है ये। इसमें मैंने बाजू भी लगा ली है, नीचे से भी मोड़ लिया है इसको। बाजू मेरी लंबाई में थोड़ी कम थी तो मैंने इस तरह से इसमें कपड़ा जोड़कर थोड़ा सा डिज़ाइन बना लिया है। और नीचे से मैंने इसको पतला ही मोड़ा है, ज़्यादा चौड़ा नहीं मोड़ा है। ये देखिए इस तरह से बहुत ही खूबसूरत लगती है ये कुर्ती सिलने के बाद। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.